प्रियांका और सुंभूल ने कहा कि भई खाने के साथ नहीं खेलेंगे अखिकार उन्होंने ये बात क्यों बोली है और किसको बोली है ये बात चलिए आप लोगों को बताते हैं मेरे सालास तक जुड़े रहिए चानल को जरू सब्सक्राइब कीचे बैल आइकन को दबाएए इस वीडियो को लाइक कीचे शेर कीचे पहली बात तो ये है कि सुम्बूल जो है काफे ज़दा कभी कबार स्ट्रॉंग नजर आती है और काफे सारी बाते जो है ऐसी रखती हुए सामने अददर आती है जो कि आप लोगों को दिल छूले जहां पर अर्चना अंकित प्रेंका सुम्बूल जो है बाहर बेड़ पे बैठे होते हैं जहां पर अर्चना जो है इन चार लोगों को अभी अपना राशन जो है वो बांटना नहीं चाहती है जो कि मुझे लगता है कि निम्रित है गौरी है एंसी स्टैन है और शिव है इन लोगों में ये राशन बिलकुल नहीं बाढ़ना चाहती है एक तो बात ये है कि इनकी कैपितन सी में जो है काफिस जादा उन्होंने प्राब्लम की थी और दूसरी बार जो है सुम्बूल फि शारगर के बोला कि हमारी एक रोटी जो है वो गाइट हो चुके है वो भी आधी रोटी उसने अपनी बचा के दी थी और उसके बाद भी इन्होंने एक रोटी का अरोप मेरे उपर लगाया था जो कि मुझे बहुत ही जदा बुरा लगा था इन्होंने भी तो राशन के सब चीज़ें नहीं करनी चाहिए हम बाट के खाएंगे कैसे भी होगा जैसे भी होगा गुजारा जरूर हो जाएगा हम देख लेंगे उस वक्त देखेंगे कि भई क्या होने मला है जहां पर प्रियंका भी सुंबुल की बात सुनने के बाद बोलती है कि हां अर्चना ये बात सारे लोगों ने बहुत ही बड़ी बत्तोस लूकी की थी अभी आप बताईए कि राशन जो है सुंबुल अंकेत प्रियंका और अर्चना के पास तो अभी काफिस आ रहा है ये अभी दिखाई दे रहा है पर अर्चना कुछ चार लोगों के साथ बातना नहीं चाहती है तो आप लोगों को लगता है कि अर्चना जो डिसीजन ले रही है वो सही है या सुंबुल और प्रियंका जो बोल रही है वैसा ही अर्चना को बोलना चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीचे इसी किसाथ मैं लेती हुँ जादस्त नमस्कार